हेलो एवरीवन, आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ खेलों के प्रमुख कप और ट्रॉफियाँ से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और पहले भी जो भी पूछे जा चुके हैं, मैंने प्रीवियस क्वेश्चंस को भी देख करके यहाँ पे इंक्लूड कर दिया ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो आने वाले कोई भी एग्जाम्स हो, अगर वहाँ पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कप और ट्रॉफी से रिलेटेड तो आप डेफिनेटली करके आओगे, क्योंकि इससे बाहर आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। तो फिर शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन कि कोपा कप किस खेल से संबंधित है? कोपा कप का संबंध फुटबॉल से होता है, ये ध्यान रखिएगा। देखिए आगे हम लोग एक लाइन से मैं आपको बता दूंगा, लिस्ट पूरा दे दूंगा ताकि आपको अच्छे से याद रहे, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। पहले एक एक करके देख लेते हैं। सुदीरमन कप किस खेल से संबंधित है? तो सुदीरमन कप का संबंध होता है बैडमिंटन से। जैसे बैडमिंटन से और भी संबंधित है Chadha cup, Thomas cup, Uber cup. तो इन सभी चीज़ों को भी हम आगे कवर करेंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बस ध्यान से देखते रहिए। नेक्स्ट है कि रोवर्स कप किस खेल से संबंधित है? एक चीज़ आपको यहाँ पे समझना होगा, एक होता है रोवर्स कप, एक होता है रोजर्स कप। जो जो रोवर्स कप होता है, यानी कि रोवर्स आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये फुटबॉल से संबंधित होता है। लेकिन अगर हम बात करें फ्रेंड्स रोजर्स, ठीक है, अगर मैं रोजर्स की बात करूँ तो रोजर्स कप का संबंध टेनिस से होता है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है फुटबॉल। नेक्स्ट प्रश्न, डेविस कप किस खेल से संबंधित है? डेविस कप जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम्स में रिपीट हो चुका है डेविस कप, तो ध्यान दीजिएगा डेविस कप का संबंध यहाँ पे लॉन टेनिस से होगा, ध्यान रखेंगे लॉन टेनिस से संबंधित होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है, थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? जस्ट मैंने आपको ऊपर बताया था Chadha cup, Thomas cup, Uber cup, इन सभी का संबंध होता है बैडमिंटन से, ठीक है, ध्यान रखिएगा करेक्ट आंसर है बैडमिंटन। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि डुरंड कप किस खेल से संबंधित है? बताइए फ्रेंड्स, डुरंड कप का संबंध किस खेल से है? तो ध्यान दीजिएगा डुरंड कप भी कई बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, क्योंकि ये भारत का फ्रेंड्स पहला फुटबॉल टूर्नामेंट था। तो यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, फुटबॉल। डुरंड कप फुटबॉल से संबंधित है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रिंस ऑफ वेल्स कप किस खेल से संबंधित है? प्रिंस ऑफ वेल्स कप का संबंध किस खेल से संबंधित है? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, गोल्फ से। अब यहाँ पे मैंने छोटा सा नोट्स भी लगा रखा है, आप पढ़ सकते हैं, चाहो तो आप स्क्रीनशॉट मिल सकते हैं। गोल्फ से संबंधित कौन कौन से कप हैं, जैसे Walker cup, circuit cup, Ryder cup और डनहिल कप। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो होता है वो राइडर कप बहुत बार पेपर में देखने को मिलता रहता है, तो याद रखिएगा राइडर कप। चलिए नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि वेटन कप किस खेल से संबंधित है? कुछ भी नहीं करना, बस इत्मीनान से आराम से वीडियो को एंड तक ख़त्म कर लीजिए। ख़त्म होते होते सब चीज़ आपके माइंड में होगा। वेटन कप का संबंध किससे? तो हॉकी से संबंधित है। सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देखिए क्या है, उबेर कप या फिर उबर कप कह सकते हैं, किस खेल से संबंधित है?
तो कई बार हम लोगों ने देख लिया Chadha cup, Thomas cup, Uber cup, Sudirman cup, ये सभी के सभी किससे संबंधित है? बैडमिंटन से। अब यहाँ पे मैंने नोट डाउन कर रखा है बैडमिंटन से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट है, जैसे Narang cup, Chadha cup, Amrit Diwan cup, Thomas cup, Sudirman cup और कोनिका कप। इसमें सबसे ज़्यादा जो पूछा जाता है, एक तो थॉमस कप, एक यहाँ पे होता है सुदीरमन कप, ये दोनों बहुत बार पूछा जाता है, तो आप इसको याद रखिएगा, ठीक है। चलिए फिलहाल हम बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न कह रहा है कि वेलिंगटन ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है। देखिए फ्रेंड्स, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है और कई लोग इसमें गलती करते हैं। वेलिंगटन ट्रॉफी, एक होता है वेलिंगटन ट्रॉफी और एक होता है वेलिंगटन कप, इसमें कई लोग कंफ्यूज करते हैं, तो मैं आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगा। वेलिंगटन जो कप होता है, ठीक है, वेलिंगटन पहले यहाँ पे ट्रॉफी की बात की जा रही है, तो वेलिंगटन ट्रॉफी का मतलब होता है नौकायान से, ध्यान रखिएगा नौकायान से। जबकि वेलिंगटन कप की हम बात करें, वेलिंगटन कप जो होता है वो हॉर्स रेस से होता है। हॉर्स रेस न्यूजीलैंड में किया जाता है, हॉर्स रेसिंग, तो वहाँ से संबंधित यानी कि घुड़दौड़ से हम कह सकते थे वो क्या, वेलिंगटन कप, ठीक है, ये कप से संबंधित होगा। जबकि ट्रॉफी की बात की जाए तो नौकायान से, ये अच्छे से याद में रखिएगा, कंफ्यूज नहीं करना है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है कि एजरा कप का संबंध किस खेल से है। एजरा कप का संबंध किस खेल से है? देखिए एजरा कप का संबंध पोलो से होता है, सी यहाँ पे करेक्ट होगा। और पोलो से संबंधित जो विभिन्न कप है वहाँ पे पढ़ सकते हैं, पृथ्वीपाल सिंह कप, राधा मोहन कप और क्लासिक कप। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्लासिक और एजरा, ये दोनों बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसको याद रखिएगा। चलिए फिलहाल हम देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न हमारा क्या है। कोनिका कप किस खेल से संबंधित है? तो कोनिका कप मैंने आपको अच्छे से बता दिया था पूरे लिस्ट से, यानी कि हम लोग यहाँ पे बैडमिंटन को टिक करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या कह रहा है कि राइडर कप किस खेल से संबंधित है, तो ये भी हम लोगों ने देख लिया, अब तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। राइडर कप गोल्फ से संबंधित है, option D will be correct answer. Next प्रश्न कह रहा है कि इंदिरा गांधी स्वर्ण कप का संबंध किस खेल से? इंदिरा गांधी स्वर्ण कप का संबंध किस खेल से है? तो यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय हॉकी प्रतियोगिता है, यहाँ पे बी को टिक करेंगे, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी प्रतियोगिता। डीसीएम ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? डीसीएम ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, डीसीएम ट्रॉफी का संबंध हो जाता है फुटबॉल से, right answer will be option C, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि ईरानी कप का संबंध किस खेल से है? ईरानी कप का संबंध किस खेल से है? तो यहाँ पे करेक्ट होगा क्रिकेट, ईरानी कप क्रिकेट से संबंधित है। बस अच्छे से वीडियो को ध्यान से सुनते रहिए, सब चीज़ आपको क्लियर समझ में आ जाएगा। अमेरिका कप किस खेल से संबंधित है बताइए? अमेरिका कप किस खेल से संबंधित है? तो राइट आंसर यहाँ पे होगा यॉट रेसिंग, ठीक है, right answer will be option A, yacht racing. Next प्रश्न जो कि बहुत बार पेपर में देखने को मिलता है, Jules Rimet trophy. Jules Rimet trophy किस खेल से संबंधित है बताइए? तो जूल्स रिमे ट्रॉफी का संबंध वर्ल्ड सॉकर कप यानी हम कह सकते हैं फुटबॉल से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है, वर्धमान कप का संबंध किस खेल से है? वर्धमान, वर्तमान जो कप है इसका संबंध weight lifting, right answer will be option C weight lifting. देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रंगास्वामी कप का संबंध किससे होता है? हॉकी से होता है। Right answer will be option D. Hockey से संबंधित और भी महत्वपूर्ण कप कौन कौन सा है, जैसे यहाँ पे पढ़ सकते हैं वेटन कप, आगा खा कप, ये सबसे इंपॉर्टेंट होगा, एकदम वीवीआई याद रखिएगा। Maharaja Ranjit Singh gold cup, lady Ratan Tata trophy और एक और इंपॉर्टेंट होगा ध्यानचंद ट्रॉफी। हॉकी के जादूगर के रूप में फेमस थे और इन्हीं के जन्म दिवस यानी 29 अगस्त को खेल दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, ये पॉइंट आपको पता होगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ध्यानचंद ट्रॉफी, ठीक है। तो इतने सारी चीज़ों को आपको अच्छे से याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न ये कह रहा है कि चार मीनार ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? चार मीनार ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो राइट आंसर होगा एथलीट से संबंधित है, option A will be correct answer. Next प्रश्न, कार्बिटन कप संबंधित है। कार्बिटन कप का संबंध किस खेल से है? तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, कार्बिटन कप का संबंध हम कह सकते हैं महिला टेनिस, ठीक है, महिला टेबल टेनिस यहाँ पे राइट आंसर होगा, option A will be correct answer. और इसी से संबंधित एक और पॉइंट्स होता है जैसे स्वावलंबन कप, तो स्वावलंबन कप का संबंध पुरुष टेबल टेनिस से होता है, ठीक है, स्वावलंबन का संबंध पुरुष टेबल टेनिस से, जबकि कार्बिटन कप का संबंध महिला टेबल टेनिस से। नेक्स्ट पॉइंट है कि जूल्स रिमेट ट्रॉफी का संबंध किससे? तो ये मैंने आपको ऊपर बताया था, फुटबॉल से संबंधित, ठीक है, जूल्स रिमेट कई बार पूछा जा चुका है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट, जस्ट अभी हम लोगों ने देखा स्वावलंबन कप का संबंध किस खेल से है, तो स्वावलंबन कप मैंने आपको बताया था क्या कि कार्बिटन कप महिला टेबल टेनिस है, जबकि स्वावलंबन कप का संबंध पुरुष टेबल टेनिस है, यानी कि right answer will be option B. Next point है यू थांट कप संबंधित है। यू थांट कप का संबंध किससे है? टेनिस से संबंधित है, U Thant cup tennis. Next point क्या कह रहा है, व्हाइटमैन कप किस खेल से संबंधित है? व्हाइट मैन कप का संबंध किस खेल से है? तो ध्यान दीजिएगा व्हाइट मैन कप का संबंध लॉन टेनिस, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा option D lawn tennis. Next point क्या है, देखिए टेनिस कभी कहे या फिर लॉन टेनिस कहे, दोनों का मतलब एक ही हुआ, लेकिन टेबल टेनिस अलग हो गया, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि रिलायंस कप और रोथमैन की ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? रिलायंस कप या फिर रोथमैन की ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो इसका संबंध हो जाता है क्रिकेट से। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। अब क्रिकेट से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट ट्रॉफी है मैंने यहाँ पे लिख रखा है, Sheesh Mahal trophy, Ranji trophy, C K Naidu trophy. अब यहाँ पे कह सकते हैं Rohinton Verjee trophy, Irani trophy, Duleep trophy और रानी झांसी ट्रॉफी और एक देवधर ट्रॉफी। तो देवधर, दिलीप, ईरानी, रणजी ये सभी तो आपको पता ही होगा, सी के नायडू भी आपको इंपॉर्टेंट ही पता है, लेकिन थोड़ा सा कन्फ्यूजन जो कर सकता है वो है शीश महल ट्रॉफी, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि आइजन हावर कप किस खेल से संबंधित है? आइजन हावर कप का संबंध किस खेल से? तो इनका संबंध हो जाता है गोल्फ से, यहाँ पे डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि चकोइया गोल्ड ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? चकोइया गोल्ड ट्रॉफी का संबंध किस खेल से?
फुटबॉल। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी फुटबॉल। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए क्या, और मैं आपको यहाँ पे कई बार बता चुका हूँ कि वेलिंगटन ट्रॉफी और वेलिंगटन कप में दोनों में डिफरेंसेस। तो जल्दी से बताइए कि वेलिंगटन ट्रॉफी का संबंध किससे होगा। तो वेलिंगटन ट्रॉफी मैंने आपको क्या बताया था, वेलिंगटन ट्रॉफी जो होता है वो नौकायान यानी कि रोइंग यहाँ पे कह सकते हैं, जबकि वेलिंगटन कप का संबंध जो होता है वो हॉर्स राइडिंग यानी कि हॉर्स रेस से, ठीक है। हॉर्स रेस यहाँ पे ध्यान रखेंगे, घुड़दौड़। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लावेर कप का संबंध किस खेल से है? ये देखिए क्वेश्चन हाल ही में पूछा गया था, बिहार ईएसआई का जो एग्जाम्स हुआ था उसमें पूछा गया था प्री में। तो लावेर कप का संबंध टेनिस से है और ये इंपॉर्टेंट होगा, अच्छे से याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, नेहरू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? देखिए ये क्वेश्चंस भी कंफ्यूज करता है, एक तो होता है ट्रॉफी और एक होता है नेहरू कप, ठीक है, ये दोनों भी कंफ्यूज करता है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ ट्रॉफी जो है आप इसको याद रखेंगे, इसमें देखिए फी आ रहा है इस तरह से फी, तो हॉकी में भी इसी तरह से आप देखेंगे कि लास्ट में की आ रहा है, यानी कि दोनों तरफ ये आपका करेक्ट होगा हॉकी। ट्रॉफी अगर पूछे नेहरू ट्रॉफी तो हॉकी से, जबकि अगर कप पूछे तो फुटबॉल से ये संबंधित होगा, ये ध्यान रखिएगा नेहरू कप फुटबॉल से संबंधित है। I hope कि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देख लीजिए क्या कह रहा है, नेहरू कप किस खेल से संबंधित है? तो हम लोगों ने क्या देखा अभी, ट्रॉफी जो होता है वो हॉकी से संबंधित है, जबकि नेहरू कप का संबंध फुटबॉल से है। यहाँ पे ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो सही आंसर होगा वेलिंगटन कप। देखिए आगे पहले पढ़ लेते हैं ऊपर में क्या कह रहा है। बर्नावेलिक जो कप है लॉन टेनिस से संबंधित है। राइडर कप गोल्फ ऑलरेडी देख चुके थे। कार्बिलॉन कप का संबंध टेबल टेनिस याद रखिएगा। वेलिंगटन कप मैंने आपको क्या बताया था, वेलिंगटन ट्रॉफी, ट्रॉफी का संबंध जो होता है वो नौकायान से होता है, कप का संबंध घोड़दौड़ या फिर हम कह सकते हैं हॉर्स रेस से होगा। तो यहाँ पे ये पॉइंट क्या है, गलत है, इसको अच्छे से ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे कई बार कंफ्यूजन्स करता है पेपर में भी। अगला पॉइंट्स, यूरो कप किस खेल से संबंधित है? तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, यूरो कप का संबंध किस खेल से होगा? फुटबॉल, करेक्ट आंसर है फुटबॉल, ठीक है, यूरो कप फुटबॉल। देखिए फुटबॉल से संबंधित जो भी कप इंपॉर्टेंट है वो हम पढ़ लेते हैं। Durand cup, Rovers cup, Santosh trophy, Subroto Mukherjee cup, Ashutosh Mukherjee cup, Merdeka cup, Nehru cup और जूल्स रिमेट ट्रॉफी। तो ये ध्यान रखिएगा। इसमें इंपॉर्टेंट कौन कौन सा है, तो एक तो डुरंड पूछा जाता है अक्सर, रोवर्स पूछा जाता है, मर्डेका कप पूछा जा सकता है, नेहरू कप कई बार देखने को मिलता रहता है, और सबसे इंपॉर्टेंट जूल्स रिमेट ट्रॉफी, ठीक है। तो इन सभी को आप अच्छे से याद रखिएगा, स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो आप ले सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि हॉफमैन कप का संबंध किस खेल से? हॉफमैन कप का संबंध किस खेल से? ये क्वेश्चंस भी बहुत बार रिपीट होते रहता है। हॉफमैन का संबंध टेनिस से, ध्यान रखेंगे।
नेक्स्ट पॉइंट है कि निम्नलिखित में से कौन सी टेनिस स्पर्धा ग्रैंड स्लैम से संबंधित नहीं है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ग्रैंड स्लैम क्या है। देखिए ग्रैंड स्लैम जो है वो टेनिस में संबंधित चार प्रकार की प्रतियोगिताएं होती हैं ग्रैंड स्लैम में पूरे वर्ष में। सबसे पहला जो इसमें खेला जाता है वो है ऑस्ट्रेलिया ओपन, दूसरा जो होता है वो होता है फ्रेंच ओपन, तीसरा जो होता है वो वो है विंबलडन, और चौथा जो लास्ट में खेला था वो है यूएस ओपन। यानी कि US Open, Wimbledon, French Open ये तीनों संबंधित है, लेकिन इटालियन ओपन जो है वो ग्रैंड स्लैम से संबंधित नहीं है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट, भारत की सबसे पुरानी हॉकी टूर्नामेंट कौन सा है? जिस तरह से हम लोगों ने देखा था कि भारत की सबसे पुरानी फुटबॉल टूर्नामेंट डुरंड कप है, उसी तरह से यहाँ पे हॉकी का सबसे पुराना टूर्नामेंट कौन सा है? तो यहाँ पे करेक्ट होगा हमारा ऑप्शन ए, वेटन कप। ठीक है, ध्यान दीजिएगा वेटन कप। नेक्स्ट पॉइंट जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, ध्यान रखिएगा, सुल्तान अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट का आयोजन जो है वो किस देश में करता है? ऐसे भी पूछा सकता है कि सुल्तान अजलान शाह जो टूर्नामेंट है वो किस खेल से संबंधित है, तो हॉकी से संबंधित है, और इसका आयोजन जो कि मलेशिया करता है, ऑप्शन बी कर। चलिए नेक्स्ट वन देखिए। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? बताइए फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? देखिए हॉफमैन कप देखा था हम लोगों ने, टेनिस बिल्कुल सही। अजलान शाह कप जस्ट देखा, हॉकी सही है। सुधीर रमन कप का संबंध हम लोगों ने ऑलरेडी ऊपर में देख चुके हैं, बैडमिंटन से संबंध है, ना कि शतरंज से, ये पॉइंट गलत है। उबेर कप बैडमिंटन बिल्कुल सही है, तो करेक्ट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन सी। नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा युग में सुमेलित है? अच्छे से बताइए कि कौन सुमेलित है। अगर आप इस वीडियो को अभी तक देख रहे हैं और लाइक नहीं किए तो प्लीज़ आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए, क्योंकि यहाँ पे इसी तरह के आपको एग्जाम्स ओरिएंटेड क्वेश्चंस कराए जाते हैं रेगुलर। पहला पॉइंट्स कह रहा है कि आगा खा कप ये गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि ये हॉकी से संबंधित है। उबेर कप का संबंध बैडमिंटन से, ये पॉइंट भी गलत है। डुरंड कप का संबंध फुटबॉल से बिल्कुल सही है, और राइडर कप का संबंध गोल्फ से होगा, ये पॉइंट गलत है। तो हमें यहाँ पे बताना था सुमेलित कौन सा है, तो सही है ऑप्शन सी, बिल्कुल सही तरीके से मैच किया गया। नेक्स्ट देख लीजिए क्या कह रहा है कि स्टैनली कप संबंधित है। स्टैनली कप का संबंध किससे है? स्टैनली कप का संबंध आइस हॉकी से, option D will be correct answer. Next point, निम्नलिखित में से कौन सी ट्रॉफी क्रिकेट में नहीं दी जाती है? तो बताइए फ्रेंड्स, कौन सी ट्रॉफी जो क्रिकेट में नहीं दी जाती है? राइडर कप जो है वो गोल्फ में दिया जाता है, इसलिए हम हमारा ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट होगा, राइडर कप गोल्फ से, जबकि रणजी, देवधर, एसेज ये तीनों के तीनों क्रिकेट से संबंधित है। नेक्स्ट पॉइंट की होलकर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? होलकर ट्रॉफी, तो ध्यान दीजिएगा होलकर ट्रॉफी का संबंध जो होगा वो ब्रिज से है। अब ये ब्रिज किस टाइप का खेल है? तो ये एक कार्ड का खेल है, जिसे हम ताश का पत्ता कहते हैं ना, उसी टाइप का ये खेल होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की रोजर्स कप किस खेल से संबंधित है? देखिए अगर आपने ऊपर में ध्यान से सुना होगा तो मैंने आपको एक चीज़ बताया था, एक होता है रोवर्स और एक होता है रोजर्स। तो रोवर्स जो मैंने आपको बताया था वो क्या था, फुटबॉल से, जबकि रोजर्स का संबंध टेनिस से होता है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बन जाता है कन्फ्यूजन्स वाला, अच्छे से इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। रोजर्स जो होता है वो टेनिस से, जबकि रोवर्स का संबंध फुटबॉल से होगा, ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने 45 मोस्ट इंपॉर्टेंट mcq को कवर किया। आई होप कि आप लोगों को ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, नीचे कमेंट्स करके बताइए कि आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी। और नेक्स्ट टॉपिक भी हम इसी तरह से कवर करेंगे जो मैं आपको होमवर्क में दे रहा था, उसी तरह के टॉपिक को कवर करते चलेंगे ताकि आपके एग्जाम्स के आने आने तक आपके पास अच्छे कलेक्शन हो जाए। एक क्यूज का क्वेश्चन है आपके लिए, संतोष कप का संबंध किस खेल से, जल्दी से कमेंट्स करके राइट आंसर नीचे दीजिएगा, ठीक है। तो हम मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.